जिए राम ने सांगदर दिया गुरुजी लखमिछंद को बुला लिया गुरुजी का मूस exhausted गेर दिया गुरुजी बैठो, आख मेरी कलाकारी देखो आज सांग का बेडे बंद बंड के मैं शांग सुनाओं गा हर कलाकार का एक किस्वा ऐसा होता है जिस किस्से को वो दिल से गाता है जैसे मेरा किस्सा जो है वो पिंगला बरतरी का है जब भी गाता हूँ आत्मा अपनी खुश कर लिता हूँ पबलिक की अपने आफ़ जाती हर कलाकार का अलग अलग है मेरे गुरुजी करमपाल सर्मा है कभी दिल से उनका मोर दवज का किस्सा सुनना आखों में असल वा देंगे उसी प्रकार लखमी चंद का जो फेवरेट किस्सा था वो साही लकड हारे का था मांगे राम ने साही लकड हारा किस्सा ठालिया रागनी शुरू करी मात पिताओ जनम देन के ना करमा के साथी सत गुर्ज्यान विचार्विना को बनता ना ही माती इस रागनी में एक लाइन गलती कर गया मांगे राम लखमिचंद एकदम तप पिछट बोल्या ऐ मांगे गलती कर गया ने ठीक कर गगा अगली कली में फेर गलती कर गया बैंत लेका खड़ा हो गया लखमी संद रहा मांगे ठीक कर गएगा ना तो गाणा बंद कर मांगे राम बेजती शी माने गया अपने मन बोला गुरुजी ने तो पबलक में भेशती कर दी बोला गुरुजी मैं कच्चा हूँ अभी एक मिन्ने का सरदारो टेम ले रहा हूँ पूरी पबलिक दे आज एके दिन एक महिने बाद दुबारा सांग होगा अर गुरुजी अगर आपका सच्च और पक्का चेला हूँ अपना लिखा हूँ या अपना बनाएडा सांग गाऊंगा ना आपका गाऊं ना किशे दूसरे का गाऊं जिद कर गया सांग वहीं बंद कर दिया अगली तारिक पबलिक ते दे दी अगली तारिक आते आते जब वो तारिक आई सांग जुड़िया तर सजनों तीन गुणा पबलिक ज़ाद है गुरू चेले कुछा सांग बढ़ी है ठावांगे बिढ़ते ही जुकर देवी मनाई देवी मनाती गुरू जी के पैर के आत लगा कब ले गुरू जी खड़ा हो ले अब मैं और मेर सिंग दोनों मिलके आप ते कुछ सवाल करेंगे और देखे गुरू ते कोई कमप्टिशन नहीं कर सकता के देवी और जो करे वो मूरक है गुरू जी हम और आप ग्यान चर्चा करेंगे सास्तराथ करेंगे और जो सुनने वाड़े हैं उनको पुन में लगा गाने वाड़ा सुनने वाड़ा भव पारो जाओगा सवाल करते हैं चेले और जवाब देता है गुरू क्या सवाल किते किताब में नहीं पावे किसे गुर्णत में नहीं पावे वेद में नहीं पावे सजनों वे जवाब लखमिचंद अनपड़बा मनने दिये कुछ भावनात में है गुरू जी एसा ग्यान वो सिखादे कोई गावनिया निगादे है गुर्थी एसा ग्यान निगादे कोई गावनिया निगादे गुर्थी एसा ग्यान शिखादे कोई गावनिया निगादे घ्यान कितने प्रकार के होते है खेचाई कितने प्रकार के ग्यान हो है बताईे बैपे माता की माते बता दे इर बे माता की मात बता दे सास बता दे गो राखी सिव संकर का गुरू बता फिर बात करूँगा ओ राखी वा अश्ट बुजी किसी की पुत्री जीने करी सहता चो राखी उस सादू का नाम बता जिने करी सवारी मोराखी है गुरू जी पाणी में आगी लगा दे एक वे कावन आधी गाती अब तू बता इसने के पुछा है बे माता की मात बता दे सास बता दे गोरा की बे माता कोण जो बच्चा जिसकी छटी की रात बनाई जाती है बच्चा पेदा होता वो बागी लिखने वाली कोई देव याति उसका नाम बे माता है हर किसी की चटी की रात को बहे माता आती है, उसके पूरे जीवन का भागे बनाती है, भागे बनाने वाणी माता को? बहे माता उसकी मात ओड़े शास बता दे गोरा की शासू श्रीव प्रकरति का गुरु यह पे गोर्म रहा? हाँ अश्ट भुजी किसकी पुत्री जो करे साहता चोरा की कोई चोर चोरी करने जाए वो अश्ट भुजी की पूजा करता है हाँ अच्छ वो किसकी बेटी है हाँ उस सदू का नाम बता जो करे सवारी मोरा की मोर की सवारी करने वाड़ा सदू हाँ पे तोड में जबुजी भाई गुरु जी पानी मांग लगादे को गाउनया। अनुसुया सासु गोरागी अनुसुया सास को रागी सिवसंकर का गुरू अंगीरा इब बात करें ओ रागी सिवसंकर का गुरू अंगीरा बात करें ओ रागी अरे अश्टबुजी ब्रह्मा की पुत्री जो करेसा है ताचो राखी बालकनात एक ऐसा सादू जो करेसा वारी मोराखी अर अगली लाइन में के बुच्छा दा? गुरु जी पाणी में आग लगा दे लेकिन गुरू है गुरू तो आग में बाके लगा दे अगले सवाल बुचू तैयारू इसे इसे सवाल बुचू का जो समभ मिनी ने हो सकते है अरे बोल बिटा बोल कर दो काम ने? कर दे काम ने? कर दे काम ने? कर दे काम आरे बाब के ब्या मैं बन्यां भी चोला है? कर दे बोला का मैं बन्यां भी चोला पर्ले कितनी परले जितनी बारिस होगी पीवण में ना चले पाया आए गुरुजी हो गुरुजी बेले धरामे की लादे प्रेना बढ़्यादी लादे आए गुरुजी सवाल को खोल के बता बाप के ब्याम है बढ़ा भी चोला वो लड़का किता आया गर राक्षस का बेश देवता कुण से युग जी मनाया देवता है लेकिन राक्षस मनके कुछ खाने आया फिर अंदन के बंडार वरे ते फिर भी ओचिक्या नहीं बुखा ठाया इतने बंडार वरे फिर भी भुखा परले कितनी बारिश होगी पीवन ने जल पाया इतनी परले बारिश वी लेकिन पीने को जल नहीं मिले और गुरुजी बेल दरम की लादेर को गाउन याए गादिव अरे बाप के भी हमें बिशम बिचोला समझ के होंगे ना कहीं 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 के सब समझ के तू हैं कहीं करता रहा है अजी ठेकेदार ने पुछवाई है सर्पन साफ के नहीं है और ये दोनों कठे है से श्चन का फिर दुबारा सो पर जोर दार ताली तो आजा साब पूरा मत मानना जी और पूरा मानना तो पूरे विजवाना फिर ऐसे अस्तेरों प्रमात्मा आपके जीमन में खुसियां थे एक पर वाईयों के लिए जोर दार ताली बिचोला जो देव लोग ते चल आया करे राक्षस का बेस गनेस सद् अनधन के भंडार भरे छिक्या नहीं बूक काठाया परले कितनी बारिश होगी पीवन ने ना जले पाया याल दराम लाव दे भेल बेल क्या होती है चो लिए कोटाम बेलいる उपक जाएनों बेल जो चोटी ही पतली चोटेशी पतली कची ही अथा ग्युरू पेर दह्राम की बेल को खीति काम ने चाल लगा ओंट लबी जांग किकी तुंसम्हें भीन का बहीं करते हैं भूरूक है भ आजा, उस लड़के का नाम बता, जो नाम आता के पेट पड़ा, ऐसा बेटा कोण, जो गरब से पैदा नहीं हुआ, मात पिता ना संग के साथी बे माता ना नहीं गड़ा, आच्छा, ना माने गड़ा, ना बाप ने, ना बे माता ने, फिर, जना महोंते करी लड़ाई, एक मिन्ट लिकडी बार होते खड़ा हो गया, नुग लड़ूंगा, जना महोंते करी लड़ाई, ना कोई सन्मूख होया खड़ा, लड़ा भी जित्त्या भी, जै जैकार हुई कि शियुक में देव लोग में जिकर छिल्या, बताओ, वो से, उस ल पारवती की नाने की इछा हुई, जी, पीली मिट्टी ते गनेश मनाया काते देखिये पंड़ जी, पीली मिट्टी की गनेश मना के पूजा आवन करवाते, और उसमें प्रान डालके ये का के बेटे, मैं सनान करने जा रही हूँ, गुफा में किसी को आने में देना, माता पारवती सनान करने गई, बोडा बाबा आ गया, दोनुमा में लडाई हुई, उस लड़के का नाम गनेश जो ना माता के पेट पड़ा, गोरा मान करी घडाई, बे माता न नहीं घडा, गोरा मान तरी धड़ाई देवा कान नहीं लड़ा जनम लेवतेई लड़ाई सनमुक ना कोई हुया खड़ा सिवसे नाम भी हरा दई न्यू देवे लोक मैं जिकर चुड़ा सिवसे नाम भी हरा दई देवे लोक मैं जिकर चुड़ा हाए गुरु जी मन का भरा में मिटा दे हाए गुरु तो छेंड चार का भेद बता आज़ा बता ये छेंड चार का भेद जो गुरु बता रहा है ये छे चार क्या चीज है चार वेद छे सास्तर बैवा बिटा देख ले कदे गलती करियो सोच ले यह जी ठीक है तो इधर आवे तू बता बैज देखना अगर चेला मेनत करता है तो आपका अशिरवात पाने का बिल्कुल अगदार है अगर दिल को बात शुए यह मेनत करते ह अब तो ये बता दुनिया में एक क्या है एक औम है दो जमीन औरन तीन लोग चार वेद, पाच, तत्व, छे, शास्त्र, साथ, दीप, आठ, बसूग, खंड, इंद्री, यारे, रुद्र, बारे, सूर्य, रतन, चोदे, बवन, पंद्रे, तिथी, सोडे, सिंगार, पिशे, उरान, उपनिशद, बीस, बीस, बगवान का नाम जिनकी चार-चार कलाई है, पिश दीष बगवान, शाबष, बुद्र, शाबष, चलिए. ब्राण प्याग के लड़की का चोला पाया ओई जवान पड़ी जरूरत पती मों तेना ब्याह करेवाया अरे उस लड़की का नाम बता जिसने एक पल में पुतर जाया पति की सेवा करने लाग गी, पुठर का सर तरे वाया महराज अपनी इच्छा त प्रान त्याक का लड़की का चोला पाया कोई पहला जीव था, फिर अपनी इच्छा त प्रान त्याक दीया और फिर वह लड़की बन गी धीक है उस लड़की का नाम बता जिसने एक पल में पुतर जाया, एक संतान को जनम देने के लिए नो महिने का टाइम अलगता है, लेकि नहीं शी लड़की जिसने एक पल में पुतर पेदा कर दिया उस लड़की का नाम बता जिनने एक पल में पुतर जाया पती की सेवा करन लागी पुतरगा सरतर वाया बताओ माराज एक मिंड़की ने प्रान त्यागे दिये क्यों करे कथा है बहुत बड़ी सुनाओ सोट करके बताओ छोटे रूप में जब पांडवों ने युद जीत लिया असमेग यग करा 33 कोटी देवी देवता बुलवाए तो किरसन जी को ये डर हो गया अगर ये यग संपूरन हो गया ये पांडवतन ने भी कुछ नहीं समझाएंगे इनका यग संपूरन नहीं होना चाहिए सारे देवी देवता को बुलाए लेकिन देत्यों के गुरू सुकराचारिये को नहीं बुलवाए ये दिश्च्र को कह दिया उसको न्योता ना दे दिये सुकराचारिया आगया तो तुमारा ये जग संपूरन नहीं होगा क्यों नहीं होगा उसकी एक काणी से खंडित आदमी है न्योता नहीं दिया किर्शंजी ने छड़ करके सुक्राचारियों को जाकर बता दिया तू नहीं बुलाया इन पंड़मा नहीं है तो जगणे अंड़ी बनगे गुस्षा कर दिया बला जी सुनो मैं उनकी हममा फुपी के है आप आणा आणा मैं आपका स्वागत करूँगा उन पर न्यूता नहीं दुआया और खुद जाके न्यूता दिया है जब वो आया सुक्राचारी है पूस्तावे मुझे क्यों नहीं बुलाया इदिश्टर बुले साब आपकी आप मैं खोट है तो इतनी बात सुन के कहते है कितने देवता बैठे कोई एक बता दो जिसमें खोट को न्या मुझसे ज़्यादा पापी बैठे इस यग में ब्रमग्यानी छोटा साई खोट मेरे मां आक मेरी ये कानी पर देवताओ का राजेंदर बैठ्या बनके सब का सरदार गोतम के घर जारी करने पोँच गया बदकार दाग छुटाने इस चांद का जाने सब संसारी और नारद नारद नरंडी के आगा पला दिया बसार और यो वेद व्यास अपने नानना ता पैदा मामंचो दर्रानी चोटा सा एक दोस मेरे माख मेरी है कानी कुंती और मादरी के बैठे पाचो लाल पांडू तना एक भी पैदा मन मा कर ले ख्याल पारवती के संग मा आगया बस मा सुरका काड बरज के मा सताई गोपी का रेकरसन तू भी तो चंडाल सब के खोट किनवा दिये सजनो प्रेमी सजनो इतने खोट किनवाए और गुस्सा होके चला जाता है अब सुक्राचारिये ने मन में प्लान बना वे इनका यग संपूर नहीं होने दूगा एक खीर का परसाथ बनाया सब तुरिश्यों ने बाज बनके सुक्राचारिये ने जहरीले साप को पंजे में दबाके खीर में गीर दिये कोई नहीं देख रहा था एक छोटी मिंड की देख रही थे मिंड की के मन में बात आई रहे इसको सब तुरिश्यी खावेंगे रहे सारे मरेंगे जब परसाद को लेने के लिए आए उबड़ती वी खीर में छलांग लगा गया गूद कमल गी सब तुरिश्यी ने देखे रहे नास कर दे इतना परसाद था इसको बंड़ने में चार दिन लगे और यो खराब कर दिया सबने सराब देने लगे के तु तो बढ़ी बेकार है मिंडकी लेकिन बाद में उस खीर कवे सर्जन एक गड़ा खोद को उसमें डालने लगे तो साप के शरीर के साथ साथ मिंडकी के सरीर लिख जा सारे समझ गे वह मिंडकी ने त थारे पराण बचाए सजनो सारे रिशी मातमा बैठे विलाप करते कि मिंड की का भई बड़ा वलीदान है सब्तरिशी कहते हैं मातमा हो जटा बढ़ाया अंडो हो रह या मिंड की न थारे पराण बचे तमने केक रहा है इसके लिए हम तो तब माने सब्तरिशी इसने जिंदा करो संजीवन मंत्र पढ़के मिंड की का पुनर जिनम करया लेकिन उबरती भी खीर के कारण मिंड की का सरीर खराब हो गया एक घड़ा लेकर के मिंड की के जड़ेवे सरीर को समें गेरा और संजीवन मंत्र जल डाल करके घड़े का मुँव बंद करके वहीं दबा दिया और वो जगह कोई और नहीं वो जगह थी आपके राजस्थान के मंदोर पड़ता है वहां दबा दिया यूग पदला त्रेता यूग आया वो जगह रिशियों की भूमी बन गई जमीन से उस घड़े को निकाड़ा उस मिंडकी की एक लड़की बन जाती है उस लड़की का पालन पोसंड कर रिशिय मात्माओं ने उस समय लंका का राजा रावन उनके पास आय करता तो मात्माओं से शिक्षा लेने के लिए वो लड़की भी जवान होने लगी रावन भी लड़का जवान था दोनों की आख मटका हुई, दोनों का प्यार हो गया, प्यार परसंग आयू आलो गया, वह लड़की गरवती हो गया, रिश्यो ने पूछा रहा किसका पाप है ये छोरी, बता देते जी रावन का है यो, रिश्यो ने रावन को बुलाया और कहा, इस लड़की के साथ में रावन का राजवा करता था, वानर थे बंदर थे दोनों, किस किंदा परवत को प्रवजारा, तो सजनों मन में विचार करता है रावन, किस गरवती लड़की को तू लेकर जाएगा, लंका वाले कहेंगे रहे, पता ना किसका पाप ठाके लिए है राजा रावन, उसमें ए दाडमार का सुगा, तो तुझे बड़ा अच्छा लगेगा, जिद करगी वो लड़की, जी एक बास कद खाओ, रावन हशा, और उस लड़की गरब वही किस किंदा परवत पर गिर जाता है, वो जो गरब गिरा, वो कोण बने आर ये लड़की, कोण थी, इस बात का आए दुबारा सवाल करें एक पल में पुत्तर जाया पती की सेवा करने लागगी, पुत्तर का सरक बाया अरे एक मिंड़की ने प्राण त्याग दिये, उसका का रज सिद्ध हो गया मंदोदरी मंद की से मंदोदरी मन्दोर मैं मन्दोदरी रूप में जन में लिया फस मोह में रावण मदे हो गया वा जबर्न ठाई ते हड लगाई एक पल में अंगध हो गया अंगध वो ही था लड़का जो गरब गिरा बाई एक पल में अंगद हो गया रण छेतर में नाटी थी कट शीश पुत्र कावत हो गया है सिरी लखे मीचंद ने समझा दे कावर ने आहिवा दे यह सवाल लकमी चंद के थे लेकिन यह जवाब है यह अभी बनाए है हिसार के पास हासी के पास गाउं पढ़ता है बाई ललित है जगदीश का चेला उसने जवाब बनाए है और जादे उमर कोन्या मेरत भी गड़ा सोटा है बड़ा ज्यानी लड़का है उस लड़के ललित के लिए ताली बोजाओ यह जवाब बनाने का कामस बच्ची ने किया है है जगदीशी न क्याने सिखाया जनित में तुमें समा पेनाया जोड़ी भूदी में चाया ने सिखा देखे दुखार यानित बादेखे आप सभी का धनिवाद